हलो गाईज, वेलकम तु जेमडिया अकेडमी, आज मैं लेकर आए हूँ आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो, IMUCT 2023 की इंग्लिश की त्यारी के लिए, इंग्लिश बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके अच्छी रेंग के लिए क्योंकि स्कोरिंग सब्जेक्ट है, लेकिन तयारी कैसे करनी है वो हमें पता नहीं होता है तो आज वो तयारी आपको कैसे करनी है यह हम आपको पूरा डीटेल बता दूं कि पेपर आता कैसा है, उसमें क्या question आ सकते हैं, किस तरह क्या आ सकते हैं और आपके approach क्या रहनी चाहिए, भाई, सबसे पहली बात, आपके physics, chemistry, maths, topics हैं जो subjects हो थोड़े से tough हो सकते हैं, लेकिन English is super easy, बहुत आसानी से हो सकता है, तो scoring है, तो अकर आपको rank लानी तो English को छोड़ना नहीं है, ठीक है, तो English की तयारी के लिए आपको बतातों, paper में सबसे पहला question आपको दिखाई देता है, हो सकता है, वो आपके serial में इधर उदर हो जाए, लेकिन आपके paper में जरूर दिखाई देगा, क्या vocab part, vocab part में तीन type के questions आते हैं, एक idioms phrases, दूसरा antinips और तीसरा synonyms, approximately 40 marks का आपका paper होता है total, 40 में से, 40 में से 15 से 20 marks सिर्फ इन तीन topics के हैं, किसके idioms and phrases, antinips and synonyms, तो इस topic को vocab part को बहुत अच्छे से करना है ताकि आपको को कोई भी दिक्कत ना आए, अब ये vocab part करने के लिए आप जो newspaper है उसको read कर सकते हैं, आप जो novel से उसको पढ़ सकते हैं, क्योंकि जितने words आप सीखेंगे उतना ही ज्यादा आपके लिए beneficial हो जाएगा, idioms and phrases बहुत easy होते हैं, जैसे spill the beans, spin the beans का मतलब क्या होता है, कि beans को हमने spill कर दिया यानि कि कोई चीज छुपाई भी थी उसको reveal कर दिया, bring to the light का मतलब क्या होता है, कि हमने फिर से किसी चीज को reveal कर दिया, cat out of the head, इसका मतलब कोई चीज हमने बाहर निकाल दी, हमने reveal कर दिया, तो इस तरह से आप idioms and phrases को कर सकते हैं, अब आते हैं हमारे antonyms synonyms, antonyms वो होते हैं word के opposite वाले words, ठीके जैसे black का क्या होता है, white होता है, dark का क्या हो जाएगा, fair हो जाएगा, synonyms सेम मतलब वाले शब्द, जिनका मतलब सेम होता है, ठीके, तो जैसे black का synonyms क्या हो सकता है, dark हो सकता है, yes, हो सकता है, तो जितने भी हमारे closest possible words होंगे, हम इन तीनो questions में से हम उनको select करते हैं, और आपके 15-20 marks, your short है, जो कि बिना grammar पढ़े, बिना फालतुगा घ्यान ले इधर दुर से आपको आ गया, ठीक है, आपकी जो text books है, जो आपने पढ़ी हैं, उसमें बहुत सारे words आपने अल्रेडी पढ़े हुए हैं, तो ये part आप easily कर सकते हैं, अगले part में बढ़ू, तो इसके बाद reading comprehension, reading comprehension एक passage देते हैं, उस passage में से बस हम ये question उसे related देते हैं, मतलब हमारे पास कोई पहले से त्यारी करने का मौका नहीं होता, लेकिन हमें सिर्फ ये करने हैं, वो पैसे ध्यान से पढ़ा और question देखा, अब इसमें मैं suggest ये करता हूँ कि पहले question पढ़ो, बाद में आप paragraph देजाओ, क्यों? क्योंकि आपको question के answer दीन ने paragraph पूरा पढ़के फाइदा नहीं है, तो वाई wasting time, time बाकी subjects को देंगे न, तो भाई क्या करना है, question वहाँ पे लिखा, कि where is kutub minar, तो वहाँ पे आपने पढ़ा kutub minar is situated in Delhi, ओके answer मिल गया, बस इस तरह से फटाफट कर दो, तो यह वाँता reading comprehension भी बहुत easy और 5 number short short आपके इसके भी बहुत आसानी से आ सकते हैं, अब error spotting, यह आपका पूरा grammar के practical usage पे है, अब grammar जब आप पढ़ेंगे, grammar हम आपके कुछ topics हैं जो आपको अच्छे से पढ़ने और उसके error spotting के आपको practice करनी पढ़ेंगे, बिना practice के यह topic आपका नहीं हो पाएगा, ठीक है, अब यह से पढ़ना क्या क्या है, भाई, parts of speech पक नहीं नहीं, क्योंकि इस पर बहुत बार question पूछा जाता है, जैसे parts of speech हमारा complete हो गया, अब tenses निप्टा देना, एक बार tenses निप्टा दिये, parts of speech निप्टा दिये, जब आपने यह से topic निप्टा दिये, एक conditional score निप्टा देना, क्योंकि इसके बेस पर ही बहुत बार question पू चुकी है, तो fillers में भी आपको कोई दिक्कत नहीं हैगी, क्योंकि fillers के दो type के question आते हैं, एक vocab based, जिसमें आपके vocab की practice की जाएगी, vocab के base पर दे देंगे, और दूसरा जिसमें वो grammar के base पर देंगे, तो grammar के base पर डालके आप fillers भी कर सकते हैं, spelling आपने बच्पन से होती है, अब वहाँ पर चार option होंगे, उसमें तीन गलत होंगे की सही होंगे, spelling आपको आती है, अच्छे से पढ़ी है, तो आपर आम से कर पाहेंगे, तो spelling का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, ठीक है, last topic जो आपको सीखना है, sentence rearrangement, ये topic ना तो grammar पे बेच्ट है, ना ही आपक grammar, grammar के अला, vocab पे बेच्ट है, ये topic बेच्ट है आपके दिमाग पे, आपको दिमाग लगाना है कि भाई, सबसे पहला sentence, sentence arrangement में होता ये है कि एक paragraph को, अलग-अलग sentence में लिख देते हैं, उन sentence को उपर नीचे कर देते हैं, तो भाई, इन sentences को, हमें एक serial में लाना पड़ता है ठीके, जैसे मैं कहूँ, एक राजा था, एक रानी थी, उनके दो बच्चे थे, अब मैं सबसे पहले इकता हूँ, उनके दो बच्चे थे, एक राजा था, और एक रानी थी, अब उड़े serial में क्या करना, उसको पहले वाले form में लाना पड़े गा है, तो उसको हम कहते है sentence rear environment, तो इसमें आपको कुछ नहीं करना, सबसे पहले आप यह डूण लीचे, सबसे पहला sentence कौन सा है, सबसे पहला sentence जूणने का तरीका यह है, कि आप सबसे पहले यह कोशिश कीजिए, आपको पता लगे, कि general fact की बात कहा पे कर लिया है, general information कहा दी जा दिया, या फिर noun से कौ pronoun यूज करते हैं, अगर कोई noun है, तो इसकिल pronoun भी तो यूज करेंगे, हमारा second sentence usually pronoun से शुरू हो सकता है, या फिर conjunction से शुरू हो सकता है, और जब आप इसको follow करेंगे, तो out of 40 questions, आप 35 से 40 marks easily ला सकते हैं, trust me, आपके पास एक महिन है, ये एक महिने में आप पूरा बढ़िया score कर सकते हैं, तो all the best, मेरी तरफ से बहुत बहुत, all the best, आप सभी लोगों को best of luck और अपना बहुत सारा ख्याल रखेंगे, बहुत सारी महनत कीजिए, I'm sure अच्छी rank आपका वेट कर लिए, thank you so much, bye bye